आपका हार्दिक स्वागत है DVDmathsacademy में। हम लेके आए हैं आज आपके लिए एक्सरसाइज 15.5 हम पढ़ रहे थे। एक्सरसाइज क्या पढ़ रहे थे? 15.5, जिसके क्वेश्चन नंबर 7 तक हम कवर कर चुके थे लास्ट वीडियो के अंदर। अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँ, वहाँ पर सभी प्लेलिस्ट बनी हुई है। इससे पहले सभी चैप्टर हम लगभग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है, सीरियल वाइज आप वीडियो को देखेंगे ना, तभी अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा। साथ ही आप एलिमेंट्स की मैथमेटिक्स की जो बुक है हमारी वो साथ में लेके बैठे हैं तो क्वेश्चन सामने होंगे तो सॉल्यूशन जो है अच्छे से समझ में आएंगे। तो आज इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 8 से A to Z question cover करते हुए चल रहे हैं हम, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो लाइक ज़रूर करना, साथ ही दोस्तों से शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना अब तक। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, और क्वेश्चन नंबर 8 में आपको ए vector और बी vector दो vector गिवन है, और इसकी फर्स्ट कंडीशन में बोला गया है कि दोनों vector कैसे हैं, पैरेलल है, ठीक है। तो सबसे ईजी तरीका जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। पैरेलल के केस में क्या होता है कि कोई भी दो vector अगर पैरेलल है तो उनके डायरेक्शन रेशियो का रेशियो, क्या बोल रहा हूँ मैं, डायरेक्शन रेशियो का रेशियो, यानी कि स्केलर कंपोनेंट का रेशियो। तो स्केलर कंपोनेंट क्या होते हैं, जो ये आई जे के के साथ जो आपको ये नंबर दिखाई दे रहे हैं ना, ये क्या होते हैं, स्केलर कंपोनेंट होते हैं भाई, ठीक है। तो इनका जो रेशियो होता है ना वो इक्वल होता है। याद रखें आप, पैरेलल के केस में स्केलर कंपोनेंट का जो रेशियो होता है वो इक्वल होता है, यानी कि आप सीधा ऐसे करें two by four equals to three by six, ये एक्स आई के कोएफिशिएंट लिखे हैं मैंने, फिर जे के कोएफिशिएंट लिखे हैं, और इक्वल्स टू में क्या लिखूंगा, के के कोएफिशिएंट। तो के के इक्वल्स टू में लिखेंगे के का स्केलर, तो के का स्केलर माइनस वन हो जाएगा और बी vector में क्या हो जाएगा, लेमडा। तो पैरेलल के केस में जो है ना ये कंडीशन क्या होती है, इक्वल होती है। तो यहाँ से जब आप कैंसिल करेंगे तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर पर कैंसिल हो जाएगा, ये थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स पर कैंसिल हो जाएगा। तो रिजल्ट जो है वो आपके पास क्या आ गया है, one by two equals to one by two equals to minus one upon lambda. तो तीनों ही कंडीशन इक्वल है, कोई भी दो कंडीशन को आप इक्वल रख के लैम्डा की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हम इन दोनों को इक्वल रख के क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। लैम्डा को आप 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, लैम्डा, और 2 को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस टू। तो लैम्डा की वैल्यू आपके पास क्या आ गई है भाई, माइनस टू आ गई है, ठीक है। तो सबसे ईजी और सही मेथड हमारा ये रहेगा, पैरेलल के केस में आप सेम यही कॉन्सेप्ट लगाएं। साथ ही एक दूसरा तरीका भी है जो हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था। आप क्या निकाल के चले यहाँ पर, एंगल आपको पता है भाई कोस थीटा जो है हमारा वो क्या होता था, A vector dot B vector upon mod of A vector mod of B vector. ये रिजल्ट आप लगा करके भी लैम्डा की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक बार इस रिजल्ट से कैसे आएगा। तो आप ए vector का मैग्नीट्यूड निकाल के चले। मैग्नीट्यूड में आपको पिछली दो या तीन वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। तो आपको याद होगा क्या होता था, आई के स्केलर का स्क्वायर, जे के स्केलर का स्क्वायर और के के स्केलर का स्क्वायर, और इनके स्क्वायर का सम कराएंगे तो हमारे पास रूट फोर्टीन आ जाएगा। सेम ऐसे ही आप बी का मैग्नीट्यूड भी निकाल लें तो ये लैम्डा की फॉर्म में आएगा। साथ ही आप दोनों का क्या निकाल लें, डॉट। तो डॉट में क्या करते थे, आई के स्केलर को आई के साथ, जे के जे के साथ और के के स्केलर को के के साथ मल्टीप्लाई करते थे। तो आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनल रिजल्ट आपके पास ही आ जाएगा। अब वही जो मैंने फॉर्मूला लिखा था उसमें सभी की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो ए डॉट बी ये आया था हमारे पास, मोड ऑफ ए ये आया है और मोड ऑफ बी ये आया है। इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। साथ ही थीटा जो है वो आपको जीरो डिग्री गिवन है, क्योंकि पैरेलल के केस में थीटा जो होता है वो क्या होता है, जीरो डिग्री होता है। अब यहाँ पर कोस जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। भाई कोस जीरो की वैल्यू क्या हो गई, वन। ये डेनोमिनेटर ये डिवाइड हो रहा है, इधर आके क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा और स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से लैम्डा की फाइनल वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो काफ़ी लंबी कैलकुलेशन आपकी चली जाएगी और आप लास्ट में जाकर के देखोगे कि माइनस टू आ रहा है। तो बहुत ही लेंदी मेथड है, पिछला जो मैंने आपका बताया वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, तो आप वही अप्लाई करें, ठीक है। इसलिए मैं इसको ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा इसका सेकेंड पॉइंट है। और सेकंड पॉइंट में क्या बोला गया है भाई, सेकंड पॉइंट में बोला गया है कि ए बी ये सेम vector आपको गिवन है, ए vector गिवन है, बी vector गिवन है, लेकिन अब की बार बोला गया है कि दोनों vector कैसे हैं, परपेंडिकुलर है। तो परपेंडिकुलर की कंडीशन आपको याद होनी चाहिए, को, कोई भी दो vector अगर परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, जीरो होता है। दो vector अगर परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, जीरो होता है। तो सही तरीका क्या रहेगा, आप इनका सीधा डॉट करा लें। तो आई का स्केलर आई के साथ, आई का स्केलर यहाँ पर है टू और यहाँ पर है फोर, तो टू इंटू फोर हो जाएगा। फिर यहाँ पर जे का स्केलर कितना है थ्री, यहाँ पर जे का स्केलर कितना है सिक्स, तो क्या हो जाएगा भाई प्लस थ्री इंटू सिक्स हो जाएगा। फिर के का स्केलर यहाँ पर कितना है माइनस वन और यहाँ पर कितना है लैम्डा, लैम्डा को माइनस वन से कर, मल्टीप्लाई करेंगे माइनस लैम्डा और इक्वल्स टू क्या हो जाएगा जीरो। अब इसको जब आप सोल्व करेंगे तो टू फोर जा एट, थ्री सिक्स जा एटीन और माइनस लैम्डा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो एट प्लस एटीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, तो हो जाएगा twenty six minus lambda equals to zero. तो लैम्डा इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा आपको ट्वेंटी सिक्स मिल जाएगा, जो कि आपका क्या होगा आंसर। तो सबसे बेस्ट तरीका तो ये रहेगा डॉट प्रोडक्ट में, मतलब परपेंडिकुलर के केस में। तो याद रखें आप, परपेंडिकुलर अगर कोई भी दो vector हमारे परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होता है जीरो। इसके अलावा वो फॉर्मूले वाला कॉन्सेप्ट भी आप लगा सकते हैं। तो वो कैसे होगा, ए का मैग्नीट्यूड निकालेंगे, बी का मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे, दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकाल लेंगे, ठीक है। और थीटा आपको पता है परपेंडिकुलर के केस में थीटा जो होता है वो नाइन्टी डिग्री होता है, ठीक है। तो इन सभी वैल्यू को हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे। ये देखिए फॉर्मूले में पुट कर दिया है, कोस नाइन्टी डिग्री रख दिया है यहाँ पर, ये डॉट बी हो गया, ये मोड ए हो गया, ये मोड बी हो गया। अब कोस नाइन्टी की वैल्यू होती है जीरो, तो ये डेनोमिनेटर सीधा इधर जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी कि आपके पास बचेगा ट्वेंटी सिक्स माइनस लैम्डा और लैम्डा इक्वल्स टू आपको क्या मिल जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट भी आप लगा सकते हैं। तो बेटर पहले वाला रहेगा, वो आप समझ चुके हैं, तो इसको ध्यान से देखने की आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ेंगे हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का हमारे पास फर्स्ट पॉइंट है।
तो ए vector यहाँ पर भी गिवन है, बी vector गिवन है आपको, ठीक है। और यहाँ पर क्या निकालना है, प्रोजेक्शन निकालना है भाई। प्रोजेक्शन कैसे निकालना है, ए ऑन बी। तो याद होगा आपको मैंने 15.5 की जो हमने बेसिक की वीडियो डिस्कस की थी, जस्ट इससे पहले तो वन टू सेवन लिए थे और उससे पहले बेसिक की वीडियो थी हमारी। उस बेसिक में मैंने आपको एक एक बात अच्छे से क्लियर की थी कि प्रोजेक्शन जो है वो ए ऑन बी क्या होगा। तो न्यूमिनेटर में तो क्या लिखेंगे, ए डॉट बी, और ऑन के बाद जो vector होता है उसका मैग्नीट्यूड अपॉन में रहता है। अगर यही बात याद ध्यान रखेंगे तो फॉर्मूला आपको याद करने की जरूरत नहीं है। न्यूमिनेटर में हमेशा क्या रहेगा, दोनों का डॉट प्रोडक्ट, और अपॉन में मैग्नीट्यूड किसका रहेगा, जो ऑन के बाद लिखा हुआ है, ठीक है। तो ऊपर आप दोनों का डॉट प्रोडक्ट कराएं, तो देखिए हमने डॉट कराया, ए vector का बी vector के साथ डॉट कराएंगे तो आई का स्केलर आई के साथ, तो टू वन जा टू आ जाएगा, देखिए यहाँ पर, ठीक है। जे का स्केलर जे के साथ, तो माइनस वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस का टू आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है। के का स्केलर के के साथ, तो वन इंटू वन क्या होगा, वन होगा। तो यहाँ से फाइनल रिजल्ट आपको क्या मिल गया, फाइव, यानी कि ए डॉट बी आपको क्या मिल चुका है, फाइव। साथ ही आप बी का मैग्नीट्यूड निकाल लें, तो बी का मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो क्या रहेगा भाई, बी का जो मैग्नीट्यूड है उस निकालने के लिए क्या करेंगे, आई के स्केलर का स्क्वायर जो कि वन है, जे के स्केलर का स्क्वायर जो कि कितना है, माइनस टू है, तो माइनस टू का स्क्वायर भी प्लस फोर ही आएगा, और के का स्केलर कितना है, वन। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो कितना मिलेगा, रूट सिक्स, क्योंकि four plus one plus one कितना हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। तो मोड बी की वैल्यू जो है वो आपके पास क्या हो गई, रूट सिक्स। तो फाइव अपॉन रूट सिक्स जो है वो फाइनल आंसर हो गया, यानी कि आपके पास A projection of A on B आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसी का सेकंड पॉइंट है नाइन्थ का। तो ए vector यहाँ गिवन है, बी आपको गिवन है, और यहाँ पर प्रोजेक्शन की जो वैल्यू है ना वो गिवन है, A projection B, A on projection B जो है वो आपको फोर गिवन है। क्वेश्चन बुक आपके पास है तो आप देख पा रहे होंगे कि प्रोजेक्शन आपको गिवन है। तो सेम वही कॉन्सेप्ट लगाना है हमें प्रोजेक्शन का, लेकिन यहाँ पर लेमडा की वैल्यू निकालनी है, प्रोजेक्शन आपको गिवन है, प्रोजेक्शन आपको कैलकुलेट नहीं करना है। तो आपको दो चीज़ों की आवश्यकता है, एक तो ए डॉट बी और दूसरा मोड ऑफ बी। तो पहले हमने मोड ऑफ बी कैलकुलेट किया है, यहाँ पर आई का स्केलर है टू, जे का स्केलर हो जाएगा सिक्स और के का स्केलर कितना हो गया थ्री। टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, थ्री सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स और थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा भाई नाइन। तो फाइनल यहाँ से आएगा रूट फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा सेवन। अब ए डॉट बी निकाल लें, ए डॉट बी निकालेंगे तो आई का स्केलर आई के साथ, जे का जे के साथ और के का के के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो लेमडा को टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू लेमडा, वन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, तो यहाँ हो जाएगा two lambda plus eighteen, twelve plus six कितना हो गया एटीन। अब सभी की वैल्यू आप पुट कर दे, प्रोजेक्शन का फॉर्मूला ये था, प्रोजेक्शन आपको फोर गिवन था, दोनों ही प्रोजेक्शन है, ये फॉर्मूला है, ये प्रोजेक्शन है, तो दोनों को इक्वल लिख सकते हैं हम, ठीक है। इसमें सभी की वैल्यू पुट कर दें तो lambda A plus A dot B की वैल्यू हमने पुट कर दी है टू लेमडा प्लस एटीन और मोड बी आपको गिवन था सेवन, सेवन यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, इधर जाके मल्टीप्लाई होगा तो सेवन फोर जा कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट, अब इसको और सोल्व करेंगे तो क्या होगा भाई, टू लैम्डा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट माइनस एटीन हो जाएगा। तो टू लैम्डा इक्वल्स टू कितना बचेगा आपके पास, टेन बचेगा। तो लैम्डा इक्वल्स टू कितना आ जाएगा भाई, टू मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके डिवाइड होगा तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आएगी, फाइव आएगी। यहाँ पर थोड़ी कैलकुलेशन मिस्टेक है, ये टेन रहेगा आपका, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या मिल जाएगा, फाइव। ये किसी बच्चे ने किया हुआ है, आपको पता है, साइन से टिक से आपको पता लग रहा होगा कि ये किसी बच्चे की नोटबुक है, ठीक है। चलिए थोड़ा टाइम की शॉर्टेज होती है तो इतना समय नहीं होता हमारे पास कि हम आपको सोल्व करके तब बताएं, तो इसलिए हमने किसी बच्चे की नोटबुक से पीडीएफ बना रखी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है। तो क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है भाई, एक vector आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। vector आपको एक कैलकुलेट करना है और थ्री vectors आपको ये गिवन है, ये थ्री vector गिवन है और एक vector आपको कैलकुलेट करना है। तो क्वेश्चन के अंदर कंडीशन गिवन है कि ये जो vector है ना, इन इन तीनों का, इन तीनों vector, सॉरी इस vector का इन तीनों वेक्टरों के साथ डॉट प्रोडक्ट जो है वो आपको गिवन है। बुक अगर आपके पास है तो आप देख पा रहे होंगे तीनों का डॉट प्रोडक्ट गिवन है। तो फर्स्ट के साथ तो गिवन है डॉट प्रोडक्ट माइनस वन और सेकंड के साथ आपको डॉट प्रोडक्ट गिवन है, एक बार चेक कर लेते हैं, सिक्स गिवन है और थर्ड के साथ जो डॉट प्रोडक्ट आपको गिवन है वो फाइव गिवन है। तो और फिर आपको क्या करना है, इस vector को कैलकुलेट करना है। तो हमने एक vector लेट कर लिया है, चलिए समझते हैं क्वेश्चन को। तो रिक्वायर्ड vector क्या हो जाएगा जिसको हमें कैलकुलेट करना है, वो हमने लेट कर लिया है A I plus B J plus six C K, ठीक है, ये लेट कर लिया है। ये आपके तीनों गिवन vector है, तो इनका हम डॉट प्रोडक्ट कराते हैं और जो गिवन है उसको इक्वल रखते रहते हैं। तो पहले हम एस का पी के साथ डॉट कराएंगे तो आई का स्केलर आई के साथ मल्टीप्लाई होगा। आप देख सकते हैं इसमें आई के साथ ए है और यहाँ पर आई के साथ कितना है थ्री, तो आपके पास क्या आ जाएगा थ्री ए, ठीक है। यहाँ पर बी के साथ है, सॉरी जे के साथ क्या नज़र आ रहा है आपको बी, और यहाँ पर जे जीरो है, इसमें जे नहीं है तो जीरो को बी से मल्टीप्लाई करेंगे वो जीरो ही हो जाएगा, जिसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर के के साथ आपको क्या नज़र आ रहा है सी, और इसमें के के साथ क्या नज़र आ रहा है माइनस फाइव, तो सी को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस फाइव। अब ये हमने पी का एस के साथ डॉट प्रोडक्ट निकाला जो कि आपको गिवन भी था, कितना गिवन था माइनस वन। तो देखिए ये हमने कैलकुलेट किया डॉट प्रोडक्ट और हमें गिवन क्या था माइनस वन, दोनों पी और एस के डॉट प्रोडक्ट है तो दोनों को इक्वल रख सकते हैं। तो हमने ये इस रिजल्ट को माइनस वन के इक्वल रख दिया और यहाँ से इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन गई। सेम ऐसे ही हम क्यू और आर के साथ इक्वेशन बनाएंगे, तो थोड़ा जल्दी जल्दी इन चीज़ों को मैं बता देता हूँ। तो देखिए ऐसे क्यू के साथ आप डॉट प्रोडक्ट कराएंगे तो आपके पास आएगा two A plus seven B, ठीक है। तो two A plus seven B और डॉट आपको क्या गिवन है, सेकंड वाली वैल्यू की आपको क्या गिवन है सिक्स गिवन है, तो ये सेकंड इक्वेशन हो जाएगी। आर का एस के साथ ऐसे ही डॉट प्रोडक्ट कराएंगे तो आएगा A plus B plus G, sorry A plus B plus C G. इसके अलावा आर का एस के साथ डॉट प्रोडक्ट जो आपको क्वेश्चन में गिवन है वो कितना गिवन है फाइव, तो ये दोनों ही ये हमने कैलकुलेट किया और ये आपको गिवन था, तो दोनों को इक्वल रख के यहाँ से इक्वेशन नंबर थ्री बन जाएगी। अब इन तीनों क्वेश्चनों को, सॉरी तीनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से आपको सोल्व करना है। तो एलिमिनेशन मेथड आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था, कैसे अप्लाई करते हैं एलिमिनेशन मेथड, कोएफिशिएंट इक्वल करके चलते हैं। तो यहाँ पर ए के कोएफिशिएंट हमें इक्वल करने हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको थ्री से, मतलब इसका जो स्केलर है तो ये कितना है टू, तो वो इस इक्वेशन से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर स्केलर कितना है थ्री, तो इसको थ्री से, ऐसे आपस में, ठीक है। तो उससे कोएफिशिएंट इक्वल हो जाते हैं। तो देखिए ये कोएफिशिएंट इक्वल हो गए हैं, मल्टीप्लाई कर दिया हमने और नीचे वाली इक्वेशन के साइन चेंज करेंगे तो ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएगी। टेन में से ट्वेंटी वन को माइनस करेंगे तो टेन माइनस ट्वेंटी वन कितना बच जाएगा आपके पास, थोड़ा सीधा ही करें आप, टेन माइनस का टेन है, माइनस का ट्वेंटी वन है, तो माइनस का थर्टी वन हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। ये थोड़ा लिखा हुआ है, चलो ऐसे ही देख लेते हैं। माइनस का टेन है और माइनस का ट्वेंटी वन है, इधर माइनस का टू और माइनस का एटीन, माइनस का ट्वेंटी हो गया, माइनस कॉमन करके कैंसिल कर दिया बच्चे ने, तो ten C plus twenty one B, ten C, अच्छा ये बी सी था, सॉरी बी सी था, ऐड नहीं कर सकते, बिल्कुल सही किया है, माइनस करके कॉमन ही कैंसिल ही करना था क्योंकि ये दोनों डिफरेंट है ना, बी यहाँ पर बी है और यहाँ पर क्या है सी है, ऐड नहीं कर सकते हम, तो माइनस कॉमन करके कैंसिल कर दिया। तो यहाँ से इक्वेशन हमारे पास फोर्थ बन गई है जो कि किस में बनी है, बी सी में, ठीक है। मतलब फर्स्ट सेकंड को सोल्व करके ए को एलिमिनेट करके बी सी में एक इक्वेशन तैयार कर ली। अब जो हमारी थर्ड इक्वेशन थी वो भी बी सी में थी और ये भी बी सी में है, ठीक है, वो बी सी में नहीं थी, सॉरी ए बी सी में थी। चलो तो कोई बात नहीं, हम फर्स्ट सेकंड को हमने सोल्व करके फोर्थ इक्वेशन बना ली, सेम ऐसे ही सेकंड थर्ड को सोल्व करके एक इक्वेशन और कैलकुलेट कर लेंगे। तो सेम वही एलिमिनेशन मेथड लगाए, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, टू बी और माइनस सेवन बी क्या बचेगा, माइनस का फाइव बी, और यहाँ से टू सी आपका एज it रहेगा, फोर आप समझ रहे होंगे टेंथ क्लास का कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ से इक्वेशन नंबर फाइव बन गई। अब फोर और फाइव दोनों आपको ही जो है वो बी सी में बनी है, तो यहाँ से सोल्व करेंगे तब फाइनल हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो देखिए फोर फाइव को सोल्व किया है यहाँ पर हमने, ये बिल्कुल फोर और फाइव को सोल्व किया है। यहाँ पर भी आप एलिमिनेशन मेथड लगा रहे हैं तो कोएफिशिएंट इक्वल करके चलें जैसा कि मैंने बताया था, ठीक है। तो इक्वेशन थर्ड में मैं थोड़ा आपको फिर से दिखा देता हूँ। देखिए इक्वेशन थर्ड में ए का कोएफिशिएंट वन है और इक्वेशन सॉरी फोर्थ और फिफ्थ को सोल्व कर रहे हैं ना, फोर्थ में ए का कोएफिशिएंट जो है वो क्या है टेन है, सी का कोएफिशिएंट, और यहाँ पर सी का कोएफिशिएंट है टू, तो आप इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दें ताकि कोएफिशिएंट क्या हो जाए इक्वल। तो यही किया है यहाँ पर, देखिए फाइव से जैसे ही आप मल्टीप्लाई करेंगे तो सी के कोएफिशिएंट इक्वल हो जाएंगे और ये दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल। इत्तेफाक से इधर भी कैंसिल हो गए तो यहाँ पर क्या बचेगा जीरो, और इधर से आपके पास हो गया फोर्टी सिक्स बी, तो फोर्टी सिक्स को उधर जाके डिवाइड करेंगे तो बी की वैल्यू जो है वो फाइनल क्या आ जाएगी हमारे पास जीरो आ जाएगी। देखिए बी की वैल्यू जीरो आ चुकी है। अब बी की वैल्यू को आप उठा करके इक्वेशन नंबर फाइव में पुट कर दें। इक्वेशन नंबर फाइव जो बनी थी आपके पास उसमें बी की वैल्यू हमने जीरो पुट कर दी, तो सी कैलकुलेट करेंगे तो कितना रहेगा टू। थोड़ा लेंदी जरूर है लेकिन ईजी है क्वेश्चन, बिल्कुल कुछ नहीं है। ती, तीन vector आपको गिवन है, गिवन तीनों वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट आप एक vector लेट करके उससे कराएं और थ्री इक्वेशन बनेगी। फर्स्ट सेकंड को सोल्व करें, सेकंड थर्ड को सोल्व करें, वहाँ से फोर और फाइव आएगी, फोर फाइव को फर्दर सोल्व कर लें तो ए बी सी की वैल्यू आ जाएगी। हमारा टारगेट ए बी सी की वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो ए बी सी की वैल्यू निकालने के बाद वापस जो आपने लेट किया था रिक्वायर्ड vector था उसके अंदर रिप्लेस कर दें, तो ए की वैल्यू आपके पास थ्री आई है, बी की वैल्यू जो है वो जीरो आई थी तो जीरो जे लिखेंगे नहीं, और सी की वैल्यू कितनी आई थी टू, तो टू के यहाँ पर लिख दिया है, तो ये फाइनल आपके पास vector बन जाएगा, ठीक है। समझ गए होंगे आप शायद, थोड़ा मैंने शॉर्टकट में वैसे ही सीधा सीधा बता दिया है। आगे बढ़ रहे हैं हम, क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, और क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर क्या है भाई, A vector plus B vector plus C vector equals to आपको क्या गिवन है, जीरो vector गिवन है। साथ ही मोड ए की वैल्यू गिवन है, मोड बी की वैल्यू गिवन है, मोड सी की वैल्यू गिवन है। और आपको यहाँ पर जो कैलकुलेट करना है वो ए डॉट बी कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, ए डॉट बी। अब देखिए ए और बी vector अगर हमें गिवन होता तो इनका डॉट कराना हमारे लिए बहुत ही ईजी था, लेकिन vector गिवन नहीं है। आपको केवल ए बी सी का मैग्नीट्यूड गिवन है, एक ये रिलेशन गिवन है। तो इस रिलेशन की हेल्प से ही हम क्या निकालेंगे, ए डॉट बी निकालेंगे। तो इस टाइप का आपको यदि यदि vector आपको गिवन नहीं होगा तो आपको रिलेशन जरूर गिवन होगा, तो उस रिलेशन की हेल्प से आप निकाल सकते हैं किस चीज़ को, vector को, सॉरी डॉट प्रोडक्ट को। तो देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर हमें ये गिवन है A plus B plus C equals to zero. आपको ए और बी में डॉट चाहिए तो आप क्या करेंगे, ए और बी में डॉट चाहिए तो ए बी को आप यहीं पर रखेंगे और सी को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो वो माइनस का हो जाएगा। जिसमें आपको डॉट चाहिए उनको आप इधर रखें, बाकियों को उधर ले जाएं, ठीक है। तो यही देखिए हमने, देखिए ये माइनस का सी हो गया। अब यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट लगना है, अब मैंने आपको बताया था कि सेम दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है। तो आप समझने के लिए ऐसे समझ सकते हैं कि यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दी और स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर रिजल्ट भाई, A vector plus B vector dot A vector plus B vector, squaring both side कर दिया, ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी क्या होगा, minus C vector dot minus C vector. तो ये हुआ। इनको अब मल्टीप्लाई करेंगे, ए को ए से कराएंगे तो ए डॉट ए, ए को बी से करेंगे तो ए डॉट बी, बी को ए से करेंगे बी डॉट ए, और बी को बी से करेंगे बी डॉट बी। तो देखिए यही आया हमारे पास A dot A, A dot B, A dot B और बी डॉट बी। देखिए कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है, आप ए डॉट बी लिखें तब भी सही है और बी डॉट ए लिखें तब भी सही है। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इसके अंदर एग्जिस्ट करती है, दोनों का रिजल्ट क्या होता है, इक्वल। तो यहाँ आना था बी डॉट ए, लेकिन हमने क्या लिख दिया, ए डॉट बी, तो दोनों ही सही है। ये लिखा क्यों है, तो ताकि लाइक टर्म में रहे और हम इनको ऐड कर सकें, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि सेम दो वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है, उसके मैग्नीट्यूड का क्या होता है, स्क्वायर, ठीक है। ये बेसिक वीडियो में हमने डिस्कस किया था इस एक्सरसाइज की में। तो ए डॉट ए को हम क्या लिख सकते हैं, मोड ए का स्क्वायर लिख सकते हैं। ए डॉट बी आपका एच टीज है, ए डॉट बी ये भी एच टीज लिखा है, और बी डॉट बी को हम क्या लिख सकते हैं, मोड बी का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। और इधर भी हमारा जो सी डॉट सी था उसको भी हमने क्या लिख दिया है, मोड सी का स्क्वायर लिख दिया है। अब सभी की वैल्यू हम पुट कर देंगे इसके अंदर। उससे पहले हमने क्या किया, मोड ए स्क्वायर को उधर ले गए, माइनस का हो गया, ऐसे ये मोड बी स्क्वायर को भी इधर ले गए, माइनस का हो गया। तो ये फाइनल रिजल्ट आ गया। सी पहले से ही अवेलेबल था इधर। अब अब इन सभी की वैल्यू पुट कर दें और साथ ही देखिए A dot B, A dot B को हमने क्या लिख दिया है, टू ए डॉट बी लिख दिया है। अब मोड बी की वैल्यू थी सेवन, तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन हो जाएगा। मोड ए की वैल्यू थी थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, और मोड बी की वैल्यू थी फाइव, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा।
अब 49 में से 25 और 9 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिजल्ट हमारे पास रहेगा 15। 2 यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड। तो ए डॉट बी की फाइनल वैल्यू आपके पास क्या आ गई है, 15 बाई टू आ गई है, ठीक है। तो खाली डॉट पूछा होता तो यहाँ तक ही हमें केवल सिंप्लीफाई करना था, लेकिन डॉट नहीं पूछा है, यहाँ पर एंगल पूछा गया है। तो ये एंगल हम निकाल रहे हैं ए और बी के बीच में, तो फॉर्मूला क्या रहेगा, cos theta equals to A vector dot B vector upon mod of A mod of B, ये फॉर्मूला रहेगा। तो ए डॉट बी की वैल्यू तो हमारे पास क्या आई, फिफ्टीन बाई टू, अभी अभी हमने कैलकुलेट की है ये, ठीक है। मोड ए आपको गिवन था कितना, मोड ए आपको गिवन है यहाँ पर भाई थ्री, एक मिनट चेक कर लेते हैं। मोड ए आपको थ्री गिवन था, बिल्कुल मोड ए आपको थ्री गिवन है, मोड बी आपको कितना गिवन है फाइव, तो नहीं अपॉन में आएगा mod A into mod B. देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ cos theta equals to A dot B, A dot B आया fifteen by two, mod A कितना था हमारा थ्री और मोड बी कितना था फाइव। तो आप देख सकते हैं यहाँ से क्या होगा, cos theta equals to three five जा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बाई टू अपॉन में फिफ्टीन आ जाएगा, फिफ्टीन से फिफ्टीन कैंसिल हो जाएगा, तो कोस थीटा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है। कोस थीटा इक्वल्स टू क्या आ गया वन बाई टू। अब कोस की जो वैल्यू है वो वन बाई टू कब होती है, सिक्सटी डिग्री पर होती है, और सिक्सटी को रेडियन में क्या लिखते हैं, पाई बाई थ्री। मैंने आपको बताया था कि रेडियन में अगर आपको पता नहीं है तो पाई अपॉन वन एट्टी से आप मल्टीप्लाई करके देख लें, जीरो से जीरो कैंसिल होगी, सिक्स थ्री जा एटीन, तो पाई बाई थ्री आ गया ना। तो ऐसे आप रेडियन में चेंज करके देख सकते हैं। तो कोस की वैल्यू वन बाई टू कब होती है, सिक्सटी पर होती है, तो हमने पाई बाई थ्री लिख दिया। आप समझने के लिए ऐसे समझ सकते हैं कि कोस से कोस कैंसिल हो गया और थीटा इक्वल्स टू कितना मिल गया आपको, पाई बाई थ्री। ऐसे ही ये हमने ए और बी के बीच में एंगल निकाला था। अगर मान लीजिए आपको बी और सी के बीच में कैलकुलेट करना है तो आप बी सी को एक साइड रखेंगे, जो रिलेशन गिवन था, क्या रिलेशन गिवन था, रिलेशन आपको ये गिवन था। अगर मान लीजिए यहाँ से बी और सी के बीच में एंगल निकालना है तो आप बी सी को यहीं पर रखेंगे और ए को दूसरी तरफ ले जाएंगे, ए दूसरी तरफ जाएगा, किसका हो जाएगा माइनस का। अब इसके अंदर भी सेम वही सेम वो का वो कॉन्सेप्ट लगाना है जो यहाँ पर अभी हमने अप्लाई किया था, स्क्वेयरिंग बोथ साइड और डॉट प्रोडक्ट मैग्नीट्यूड की वैल्यू रिप्लेस की थी, सेम वो का वो कॉन्सेप्ट आपको लगाना है, ठीक है। तो vector गिवन ना हो तो आपको इस टाइप का ये रिलेशन जरूर गिवन होगा और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं, तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से एक बार फिर से वीडियो को रिवर्स करके देख लें, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। साथ ही मैं आपको बता देता हूँ ये मेरे सिग्नेचर है, आप कमेंट करके बताएं कैसे हैं, ठीक है। थोड़ा जल्दबाजी में किए हुए हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अब तक नहीं किया है तो, साथ ही बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।